मेरे पेरे देश्वासियों, नमस्कार, मन की बात में एक बार फीर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, इस बार मन की बात का ये एपिसोड, सेकंड सेंचुरी का प्रारम है, पिछले महिने हम सभी ने इसकी स्पेशल सेंचुरी को सलिब्रेट किया है, आपकी भागीदारी ही इस कारकम की सबसे बड़ी ताकत है, सोवे एपिसोड के ब्रोडकास के समय, एक प्रकार से पुरा देश एक सुत्र में बन गया था, हमारे सफाई कर्मी भाईबेन हो, और फिर अलग अलग सेक्टर्स के दिगज, मन की बात ने सब को एक साथ लाने का काम किया है, आप सभी ने जो आत्मियता और सने मन की बात के लिए दिखाया है, वो अभूत पुर्व हैं, भावुक कर देने वाला है, जब मन की बात का प्रसारण हुआ, तो उस समय दुनिया के अलग-अलग देशों में, अलग-अलग टाइम जोन में, कहीं शाम हो रही थी, तो कहीं देर रात थी, इसके बावजूद, बड़ी संख्या में लोगों ने सौवे एपिसोड को सुनने के लिए समय निकारा, मैंने हजारों मिल दूर, नुजिलेन का वो वीडियो भी देखा, जिसमें सो वर्स की एक माताजी, अपना आशिरवात दे रही हैं, मन की बात को लेकर देश, विदेश के लोगों ने अपने विचार रखे हैं, बहुत सारे लोगों ने कंस्ट्रक्टिव एनालिसित भी किया है, लोगों ने इस बात को एप्रिशेट किया है कि मन की बात में देश और देश वाज़ों की उपलग्दियों की ही चर्चा होती है मैं एक बार फिर आप सभी को इस आशिरवाद के लिए पूरे आदर के साथ धन्यवाद देता हूँ मेरे प्यारे देश वाज़ियों बीते दिनों हमने मन की बात में काशी तमिल संगमम की बात की सवराष्ट तमिल संगमम की बात की कुछ समय पहले ही वारानसी में काशी तेलुगु संगमम भी हुआ एक भारत स्रेष्ट भारत की भावना को ताकत देने वारा ऐसे ही एक और अनूठा प्रयास देश में हुआ है ये प्रयास है युवा संगम का मैंने सोचा इस बारे में विस्तार से क्यों न उन्हीं लोगे से पूछा जाए जो इस अनूठे प्रयास का हिस्सा रहे हैं इसलिए अभी मेरे साथ फोन पर दो युवा जुड़े हुए है एक है अरुनाचल प्रदेश के ग्यामर नोकुम जी और दूसरी बेटी है बिहार की बेटिया विशाखा सेंजी आईए पहले हम ग्यामर नोकुम जी से बात करते है ग्यामर जी नमस्ते नमस्ते मोडी जी अच्छा ग्यामर जी जरा सबसे पहले तो मैं आपके विशे में जानना चाहता हूँ आपका और बारत सरकार का बहुत ही ज़्यादा आवार ब्याक्त करता हूँ कि आपने बहुत किन्टी टायम निकाल के मुझे से बात करने का मुझे मुझे मुखा दिया मैं National Institute of Technology आवर नाजरी प्रदेश में फस्ट एर में Mechanical Engineering में पर आओ और परिवार में क्या करते हैं पिताजी बगेरे जी मेरे पिताजी चोते मुझे बिजनेस और और क्या वाद कुछ फार्मिंग में सब करते हैं युवासंगम के लिए आपको पता कैसे चला युवासंगम में गए कहां कैसे गए क्या हुआ मोधी जी मुझे युवा संगम का हमारे जो इंसिटीशन है जो NIT है उन्होंने हमें बताया था कि आप इसमें पाग ले सकते तो मैंने फिर तोरा इंटरनेट में तोरा कोज किया फिर मुझे पता चला कि ये एक बहुती अच्छा प्रोग्रम है जिसमें मुझे एक बारत फिरस्ट भारतना जो विजन एक उसमें भी बहुती योगदान ले सकते हैं और मुझे कुछ नया चिस जानने का मौका में लेगना तो तोरांट मैंने फिर उसमें वेस्टाइट में जाके अन्रोल किया मेरा अन्रोल बहुती माज़दार बहुती अच्छा था कोई सिलेक्शन आपको करना था? मौधी जिए जब वेश्याइट कोला था अन्रोल वालों के लिए दो अप्षिन था पहला था अन्रो परडेज जिसमें आई एटी तिरुपती था और दुसरा था सेंट्रल इंडिवरस्टी राजस्तान तो मैंने राजस्तान में किया था अपना फर्स प्रिफरेंस सेकंड प्रिफरेंस मैंने आई एटी तिरुपती किया था तो मुझे राजस्तान के लिए से लगवा था तो मैं राजस्तान गया था किसा रहा आपका राजस्तान यात्रा? आप पहली बार राजस्तान गहे थे? आपको तो सबसे बड़ा फाइदा ये हुआ है कि अरुनाचल में भी वीरों की भूमी है राजस्तान भी वीरों की भूमी है और राजस्तान से सेना में भी बहुत बड़ी संख्या में लोग है और अरुनाचल में सीमा पर जो सहीनिक है उसमें जब भी राजस्तान की लोग मि जाएगी अज़ा आपको महां कोई समानता है भी ध्यान में आई होगे आपको लगता होगा हाँ यार यार रूना चलमत भी तैसा ही है मौदी जो एक समानता मुझे मिले ना वो थी कि जो देश प्रेम है ना और जो एक भारत स्रस्थ भारत का जो विजन और जो फीलिंग जो मुझे बेखा तीकि अलवने भी लोग अपने आपको बहुत ही गर्व मेसुश करते है कि वो बारती है और राजस्तान में भी लोग प्रिखती नजरा है जो कि वो चाहते कि भारत के लिए जो पुछ करने का और जो अपने देश के लिए प्रेम है और मेना व्हो जो मुझे बहुत और ही लाई्य मुझे नजरा आट आयक है तो आप आप ने ब्लॉग में लिखना चाहिए अपना यह वास अंगम का कैसा रहा ताकि देश भर की युवाओं को पता चले कि एक भारत स्रेश भारत का मातमय क्या है योजना क्या है उसका फाइदा युवा कैसे ले सकते हैं पूर आपने एक्स्पिरिंस का ब्लॉग लिखना चाहिए तो बहुत लोगों को पढ़ने के लिए काम आएगा जी मैं ज जीवन के भी तो मेरी बहुत बहुत सुबकामना है धन्यवाद धन्यवाद मुझी आपको भी नौश्का भी है शाथियों अरुणाचर के लोग इतनी आत्मियता से भरे होते हैं कि उनसे बात करते हुए मुझे बहुत आनन दाता है युवा संगम में ज्यामर जी का वो तो भेतरिन रहा आएगे अब बिहार की बेटी विसाखा सी जी से बात करते हैं विसाखा जी नमस्कार अचा विसाखा जी पहले अपने बारे में बताईए फिर मुझे युवा संगम के विसे में में जानना है तो उसके बाद मैंने अपलाई करा और जब मैंने अपलाई करा तो मैं वहाँचा थी इस पर जॉईन होने के लिए लेकिन जब मैं वहां से घूम के कमिलाडू जा के वापस आई वो जो exposure मैंने गेन किया उसके बाद मुझे अभी बहुत ज्यादा ऐसा proud feel होता है that I have been the part of this program तो मुझे बहुत ही ज्यादा खुशी है उस प्रोग्राम में पाट लेने की और मैं तहें दिल से अभार व्यक्त करती हूँ आपका कि आपने हमारे जैसे युवाव के लिए इतना बेहतरीन प्रोग्राम बनाया जिससे हम भारत के विभीन भागों के कल्चर को अड़ाप्ट कर सकते हैं विसागा जी आप क्या पढ़ती हैं? मैं कम्प्यूटर साइन्स इंजीनियरिंग की सेकेंड एर की छातरा हूँ अच्छा विसागा जी आपने किस रादी में जाना है? कहां जुड़ना है? वो निरने कैसे किया? जब मैंने ये विवा संगम के बारे में सर्च करना शुरू किया गूगल पे तब ही मुझे पता चल गया था कि बिहार के डेलिगेज्ट को तमिल नाडू के साथ एक्चेज़ किया जा रहा है तमिल नाडू काफी रिच कुल्चिरल स्टेटै यह हमारे कट्री का तो उस ताइम भी मैंने जब ये जाना ये देखा कि भीहार वालों को तमिल नाडू भीजा जा रहा है तो इसमें भी मुझे बहुत जादा मदद किया ये डिसीजन लेने में कि मुझे पॉर्म फिल करना चाहिए, वहाँ जाना चाहिए या नहीं और मैं सच में आज बहुत जादा गौरवान भी नहसूस करती हूँ कि मैंने इसमें पाट लिया और मुझे बहुत खुशी है आपका पहली बार जाना हुआ तमिल नाडू जी मैं पहली बार गई थी अच्छा कोई खास यादगार चीज अगर आप कहना चाहें तो क्या कहेंगे देश के विवास सुन रहे हैं आपको जी पूरा ज़र्दी माने तो में लिए बहुत ही जादा बेतरी रहा है एक एक पड़ाव पे हमने बहुत सारी अच्छी चीजे सिखी है मैंने तमिलाडू में जाके अच्छे दोस्त बनाया है वहां के कल्चर को एड़ाप्ट किया है वहां के लोगों से मिली मैं लेकिन सबसे ज़्यादा अच्छी चीज जो मुझे लगी वहां पे वो पहली चीज तो ये कि इसी को भी मौका नहीं मिलता है इस रों में जाने का और हम बेलिगेट्स थे तो हमें ये मौका मिला था कि हम इस रों में जाए दूसरी बात सबसे अच्छी थी वो थी जब हम राजभावन में गये और हम तमिलाडू के राज जपाल जी से मिले तो वो दो मोमेंट जो था वो मेरे लिए कासी सही था मुझे ऐसा लगता है कि जिस एद में हम है as a youth हमें वो मौका नहीं मिल पाता जो कि युवा संगम के थू मिला है तो ये कासी सही और सबसे यादगार मोमेंट था मेरे लिए बिहार में तो खाने का तरीका अलग है तमिलनाडो में खाने का तरीका अलग है तो वो सैट हो गया था पुरी तरह वहाँ जब हम लोग गया थे तो साउथ इंजिन कुजीन है वहाँ पे तमिलनाडो में तो जैसे ही हम लोग गया थे तो वहां जाते के साथ हमें डोसा, इडली, सामवर, उत्पम, वड़ा, उपमा, ये सब सर्फ किया गया था तो पहले जब हमने ट्राइ करा, तो लेट वस्टू गूड वहां का खाना जो है वो बहुत ही healthy है एक्चली बहुत ही ज़्यादा टेस्ट में भी बहतरी में और हमारे नौर्थ के खाने से बहुत ही ज़्यादा अलग है तो मुझे वहां का खाना भी बहुत अच्छा लगा और वहां के लोग भी बहुत इच्छे लगे अब तो दोस्ट भी बन गे होंगे तमिलाडू में? जी, जी, वहाँ पे हम रुके थे, NIT प्रिची में उसके बाद IIT मदरास में, तो उन दोनों जगे के स्टुडेंट से तो मेरी दोस्ती हो गई है, प्लस बीच में एक CII का वेलकम सर्मानी था, तो वहाँ पे, वहाँ के आसपास के कॉलेज के भी बहुत सारे स्टुडेंट आ आ रहे थे, तो हमारी बात्सीत उन से भी हुई थी, और हम अभी भी आपस में बात करते हैं, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, तो विशागा जी, आप एक ब्लॉग लेखिए, और सोशल मेडिया पर यह आपको पूरा अनुभव, यह तो इस जीवा संगम का, फिर एक बहुत सुब कामना है, और बहुत बहुत धन्यवाद, जी, थैंक यू सो मिट, नमस्कार, ग्यामर और विशागा, आपको मेरी बहुत-बहुत सुब कामना है, युवा संगम में, आपने जो सीखा है, वो जीवन परियंत, आपके साथ रहे, यही मेरी आप सब की प्रतिए, शुब कामना है, साथियों, भारत की सक्ती, इसकी विवितता में है, हमारे देश में, देखने के लिए बहुत कुछ है, इसी को देखते हुए, एजुकेशन मिनिस्ट्री ने, युवा संगम नाम से एक बहतरीन पहल की है, इस पहल का उदेश, पीपल टु पीपल कनेक बढ भाने के साथ ही, देश के युवाओं को आपस में घुलने मिलने का मोका देना, विविन राज्यों के उच्छ सिक्षा संसानों को इस से जोडा गया है, युवा संगम में, युवा दिशरे राज्यों के शहरों और घावों में जाते हैं, उन्हें अलग अलग तरह के लोग कर चुके हैं, जो भी युवा इसका हिस्सा बने हैं, वे अपने साथ ऐसी यादे लेकर वापिस लौट रहे हैं, जो जीवन भर उनके रदे में बसी रहेगी, हमने देखा हैं कि कई बड़ी कंपनियों के CEO, बिजनेस लिडर्स, उन्होंने बैक पैकर्स की तरह भारत में सम गुजारा है, मैं जब दूसरे देशों के लीडर से मिलता हूँ, तो कई बार वो भी बताते हैं कि वो अपनी युवा वस्ता में भारत घुमने के लिए गए थे, हमारे भारत में इतना कुछ जानने और देखने के लिए हैं कि आपके उत्सुता हर बार बढ़ती ही मुझे उमीद है कि इन रोमान्चक अनुभाओं को जानकर आप भी देश के अलग अलग हिस्सों की यात्रा के लिए जरूर प्रेरिक होंगे मेरे पहरे देश्वासियों कुछ दिनों पहले ही मैं जपान में हिरोशिमा में था वहां मुझे हिरोशिमा पीस मेमोरियल मुजिम में जाने का अवसर मिला यह एक भावुक कर देने वला रूभ हो था जब हम इत्यास की आदाओं को संजोकर रखते हैं तो वह आने वाली पीज्वों की बहुत मदद करता है कई बार मुजिम में हमें नए सबग मिलते हैं तो कई बार हमें बहुत कुछ सिखने को मिलता है कुछ दिन पहले ही भारत में इंटरनेशनलन मुजिम एक्सपो का भी आविजन किया था इसमें दुनिया के बारा सो से अधीक मुजिम की बिज़ेस्ताओं को दर्शाय रहा हमारे हाँ भारत में अलग अलग प्रकार के ऐसे कई मुजिम्स है जो हमारे अतीद से जुड़े अनेक पहलूं को प्रदर्सित करते हैं जैसे गुरुग्राम में एक अनुखा संग्रहाल है मुजियो कैमेरा इसमें अठारा सो साट के बाद के आठ हजार से ज़्यादा कैमेरो का कलेक्शन मुजूद है तमिल्लावड के मुजिम अप पॉसिबिलिटीज को हमारे दिव्यांग जनों को ध्यान में रखकर डिजाइन किया गया है मुंबे का छत्रपती सिवाजी महाराज बास्तु संग्राल एक ऐसा मुजियम है जिसमें सत्तर हजार से भी ज़िक चीज़े समरक्षित की गई है साल 2010 में स्थापित इंडियन मेमरी प्रोजेक्ट एक तरह का ऑनलाइन मुजियम है इसे दुनिया भर से भेजी गई तस्वीरों और कहानियों के माध्यम से भारत के गवरोवशाल इतिहास की कड़ियों को जोड़ने में जुटा है विभाजन की विभीशिका से जुड़ी स्वूरूतियों को भी सामने रहने का प्रयास किया गया है बीते वर्सों में भी हमने भारत में नए नए तरह के मुजियम और मेमोरियल बनते देखे हैं स्वादिन ता संग्राम में आदिवाजी भाई बहनों के युगदान को समर्पित दस नए मुजियम बनाए जा रहे हैं कोलकता के विक्टोरिया मेमोरियल में विपलोभी भारत गैलेरी हो कैफिर जलिया वाला बाग मेमोरियल का पुनरुधार देश के सभी पुर्व प्रधान मंद्रियों को समर्पित प्यम मीजियम भी अदिली की सोभा बढ़ा रहा है दिली में ही नेशनल वार मेमोरियल और पुलिस मेमोरियल में हर रोज अनेकों लोग शहीदों को नमन करने आते हैं अईतियास से की दान्डी आतरा को समर्पित दान्डी मेमोरियल हो या फिर स्टेची ओफ यूनिटी मीजियम खैर मुझे यहीं रुख जाना पड़ेगा क्योंकि देश भर में मुजियम्स की लिस्ट काफी लंबी है और पहली बार देश में सभी मुजियम्स की बारे में जरूरी जानकारियों को कंपैल भी किया गया है मुजियम किस थिम पर आधारीत है वहां किस तरह की वस्तुयें रखी है वहां की contact details क्या है इस सब कुछ एक online directory में समाहित है मेरा आपसा आगरह है कि आपको जब भी मुका मिले अपने देश के इन मुजियम्स को देखने जरूर जाएं अब वहां की आकरसक तश्विरों को hashtag museum memories पर share करना भी न भूले इससे अपनी वैभो साली संस्कृते के साथ हम भारतियों का जुड़ाव और मजबुत होगा मेरे प्यारे देशवासियों हम सब ने एक कहावत कई बार सुनी होगी बार बार सुनी होगी बिन पानी सबसून बीना पानी जीवन पर संकर तो रहता ही है व्यक्ति और देश का विकास भी थप पड़ जाता है भविश की इसी चुनोंती को देखते हुए आज देश के हर जीले में 75 अमरुद सरोवरों का निर्मान किया जा रहा है हमारे अमरुद सरोवर इसलिए विशेस हैं क्योंकि ये आजहादी के अमरुद काल में बन रहे हैं और इसमें लोगों का अमरुद प्रयास लगा है आपको जानकर अच्छा लगेगा कि अब तक 50,000 से जादा अमरुद सरोवरों का निर्मान भी हो चुका है ये जल सवरक्षन के दिशा में बहुत बड़ा कदम है साथियों हम हर गर्मी में इसी तरह पानी से जुड़ी चुन्योतियों के बारे में बात करते रहते हैं इस बार भी हम इस विशे को लेंगे लेकिन इस बार चर्चा करेंगे जल सवरक्षन से जुड़े स्टार्ट अप्स की एक स्टार्ट अप है फ्लॉक्स जैन ये स्टार्ट अप आयोटी एनेबल तकनिक के जरिये वाटर मैनेजमेंट के विकल्प देता है ये टेक्नालोजी पानी के इस्तिमाल के पैटर्टर्स बताएगा और पानी के प्रभावी इस्तिमाल में मदद करेगा एक और स्टार्ट अप है लिव एन सेंस ये आर्टिफिशल इंटेलिजेंस और मशिन लर्निंग पर आधारिक प्रेटफर्म है इसकी मदद से वाटर डिस्टिबिशन की प्रभावी निग्रानी की जा सकेगी इससे ये भी पता चल सकेगा कि कहां कितना पानी बरबाद हो रहा है एक और स्टार्टप है कुम्भी कागज कि कुम्भी कागज ऐसा विशह है मुझे पक्का विश्वास है आपको भी बहुत पसंद आएगा कुम्भी कागज स्टार्टप उसने एक विशेस काम सुरू किया है वे जल कुम्भी से कागज बनाने का काम कर रहे हैं यानि जो जलकुम भी कभी जल स्त्रोतों के लिए एक समस्या समझी जाती थी उसी से अब कागज बनने लगा है साथियों कई युवा अगर इनोवेशन और टेक्नोलोजी के जरी ये काम कर रहे हैं तो कई युवा यसे भी हैं जो समाज को जागरुक करने के मिशन में भी लगे हुई हैं जैसे कि चत्रिस गड़ में बालो जिले की युवा हैं यहां के युवाओं ने पानी बचाने के लिए एक अभियान शुरू किया है यह घर घर जाकर लोगों को जल समरक्षन के लिए जागरुक करते हैं कहीं शादी ब्याज जासा कोई आयोजन होता है तो युवाओं का यह गरुप बहां जाकर पानी का दुरुप्योग कैसे रोका जा सकता है इसकी जानका दी देता है पानी के सदुप्योग से जुड़ा एक प्रेरक प्यास जारखन के खुंटी जिले में भी हो रहा है खुंटी में लोगों ने पानी के संकर से निपटे के लिए बोरी बांद का रस्ता निकाला है बोरी बांद से पानी कटा होने के कारण यहां साग सबजियां भी पैता होने लगी है इससे लोगों की आवद्नी भी बढ़ रही है और इलाके की जरुते भी पूरी हो रही है जन्भागी दारी का कोई भी प्रयास कैसे कई बढ़लाओं को साथ लेकर आता है खूटी इसका एक आकरशक उधारन बन गया है मैं यहां के लोगों को इस प्रयास के लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ मेरे प्यारे देशवासियों 1965 के युद्ध के समय हमारे पूर्व प्रधान मंत्री लालबादूर सास्त्री जी ने जय जवान जय किसान का नहरा दिया था बाद में अट्रल जी ने इसमें जय विज्ञान भी जोड दिया था कुछ वर्स पहले देश के विज्ञानी को उसे बात करते हुए मैंने जय अनुसंधान की बात की थी मन की बात में आज बात एक ऐसे व्यक्ति की एक ऐसी सहुस्था की जो जय जवान जय किसान जय विज्ञान और जय अनुसंदान इन चारों का ही प्रतिवीम है ये सज्जन है महराश्टर के स्रिमान सिवाजी शामराव डोले जी सिवाजी डोले नासिक जिले के छोटे से गाउं के रहने वाले हैं वो गरीब आदिवासी किसान परिवार से आते हैं और एक पुर्वसाइनिक भी है फोज में रहते हूं उन्होंने अपना जीवन देश के लिए लगाया रेटायर होने के बाद उन्होंने कुछ नाया सिखने का फैसला किया और एग्रिकर्चर में डिपलोमा किया यानि वो जय जवनन से जय किसान की तरफ बढ़ चले अब हर पल उनकी कोशिज यही रहती है कि कैसे कृसिक शेतर में अपना अधिक से अधिक योगदान दे अपने इस अभियान में शिवाजी डोले जी ने 20 लोगों के एक छोटी सी टीम मनाई और कुछ पूरु सहिजनिकों को भी इसमें जोडा इसके बाद उनकी स्टीम ने बैंकटेश्वर कोपरेटिव पावर एंड एग्रो प्रोसेसिंग लिमेटेड नाम की एक सहकारी संस्ता का प्रभंधन अपने हाथ में ले लिया ये सहकारी संस्ता निस्किर्य पड़ी थी जिसे रिवायू करने का बिड़ावनन ने उठाया देखते ही देखते आज बैंक टेस्वर कोपरेटिव का विस्तार कई जीलों में हो गया है आज ये टीम महाराष्ट और करनाटका में काम कर रही है इससे करीब 18,000 लोग जुड़े हैं जिनमें काफी संख्या में हमारे एक्स सर्विसमेंट भी है नासिक के माले जौँ में इस टीम के सदस्या 500 एकर से ज़्यादा जमीन में एग्रो फार्मिंग कर रहे हैं ये टीम जल सवरक्षन के लिए भी कई तालाब भी बनवाने में जुटी है खास बात यह है कि इन्होंने और्गेनिक फार्मिंग और डेरी भी शुरू की है अब इनके उगाये अंगुरों को यूरोप में भी एक्सपोर्ट किया जा रहा है इस टीम की जो दो बड़ी विशेश्ता है जिसने मेरा ध्यान आकरसित किया है वो ये है जय विज्ञान और जय अनुसंधान इसके सदसे टेक्नोलोजी और अधिक से अधिक उप्योग कर रहे है दूसरी विशेश्ता यह है कि वे एक्सपोर्ट के लिए जरूरी कई तरह के सर्टिफिकेशन पर पर फोकस कर रहे है सहकार से समृद्धी की भावना के साथ काम कर रही इस टीम की मैं सरहना करता हूँ इस प्रयास से ना सिर्फ बड़ी संख्या में लोगों का ससक्तिकन हुआ है बलकि आजी विका के अनेक साधन भी बने हैं मुझे उमीद है कि हप्रयास मन की बात के हर स्रोता को प्रेरित करेगा मेरे प्यारे देशवासियों आज 28 माई को महान स्वतंतरता सेनानी वीर सावर करजी की जेनती है उनके त्याग साहस और संकल पसक्ति से जुड़ी गाथाए आज भी हम सब को प्रेरित करती है मैं वो दिन भूल नहीं सकता जब मैं अंडामान में उस कोठी में गया था जहावीर सावर कर ने काला पानी की सजा काटी थी वीर सावर कर का व्यक्तित्व द्रड़ता और विसालता से समाहित था उनके निर्भीक और स्वाभीमानी स्वभाव को गुलामी की मानसिक्ता बिलकुल भी रास नहीं आती थी स्वतंतरता अंडोलनी नहीं सामाजिक समानता और सामाजिक न्याय के लिए भी वीर सावर कर ने जितना कुछ किया उसे आज भी याद किया जाता है साथियों कुछ दिन बाद चार जून को संत कबिरदास जी की भी जेंती है कबिरदास जी ने जो मार्ख में दिखाया है वो आज भी उतना ही प्रासंगी है कबिरदास जी कहते थे कबीरा कुमा एक है पानी भरे अनेक बरतन में ही भेद है पानी सब में एक यानि कुए पर भरे भिन भिन तरह के लोग पानी भरने आए हैं लेकिन कुआ किसी में भेद नहीं करता पानी तो सभी बर्तनों में एक ही होता है संत कबीर ने समाज को बांटने वाली हर कूपरथा का विरोत किया समाज को जागरूत करने का प्रयास किया आज जब देश विख्सित होने के संकल्प के साथ आगे बढ़ रहा है तो हमें संत कबीर से प्रेणा लेते हुए समाज को ससक्त करने के अपनी प्रयास और बढ़ाने चाहिए मेरे पैरे देश वासियो अब मैं आपसे देश के एक ऐसी महान हस्ति के बारे में चर्चा करने जहां रहा हूँ जिन्नोंने राजनीती और फिल्म जगत में अपनी अध्भूत प्रतिभा के बल पर अमिट छाप छोड़ी इस महान हस्ति का नाम है एंटी रामाराओ जिने हम स जबी एंटी आर के नाम से भी जानते हैं आज एंटी आर की सौवी जेनती है अपनी बहमुकी प्रतिभा के बल पर वो ना सिर्फ तेलुकु सिनेमा के महानायक बने बलकि उन्होंने करोडों लोगों का दिल भी जीता क्या आपको मालू है कि उन्होंने तीन सो से अधिक फिल्मों में काम किया था उन्होंने कई एटिहासिक पांत्रों को अपने अभिनाई के दम पर फिर से जिवन्त कर दिया था बागवान कृष्ण, राम और ऐसी कई अन्य भुमिकाओं में एंटियार के एक्टिंग को लोगों ने इतना पसंद किया कि लोग उन्हें आज भी याद करते हैं एंटियार ने सिनेमा जगत के साथ साथ राज निती में भी अपनी अलग पहचान बनाई थी यहाँ भी उन्हें लोगों का भरपूर प्यार और आसिरवाद मिला देश दुनिया में लाखों लोगों के दिलों पर राज करने वाले एंटि रामा राव जी को मैं अपनी विनम्र स्रधांजली अर्पित करता हूँ मेरे पहरे देशवासियों मन की बात में इस बार इतना ही अगली बार कुछ नए विश्यों को इसाथ आपके बीच आऊंगा तब तक कुछ इलाकों में गर्मी और ज़्यादा बढ़ चुकी होगी कहीं कहीं पर बारिज भी शुरू हो जाएगी आपको मौसम की हर परिस्तिते में अपनी सहत का ध्यान रखना है 21 जून को हम वर्ल योगा डेवी मनाएंगे उसकी भी देश विदेश में तयारिया चल रही है आप इन तयारियों के बारे में भी अपने मन की बात मुझे लिखते रही है किसी और विशे पर कोई और जानकरी अगर आपको मिलें तो वो भी मुझे बताईएगा मेरा पयास जादा से जादा सुझाओं को मन की बात में लेने का रहेगा एक बार फिर आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद अब मिलेंगे अगले महिने तब तक के लिए मुझे बिदा देजिए नमस्कार तो प्रधामंत्री अपनी 101 एपिसोड मन की बात की कर रहे थे नए संसद के उद्गाटन के दिन मन की बात संसद भने बीजेपी के सांसदों ने भी ये कारिकरम सुना है प्रधामंत्री ने कहा ये एपिसोड दूसरे शतक का प्रारंब है आपके भागिदारी ही इसकी ताकत है